दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल आरकेश टरी टॉपिक्स में दोस्तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे जारखंड पुलिस के लिए जारखंड समान निग्यान से समधी टॉप 40 मोस्ट इंपोर्टन कोशन जो आपके एक्जाम के लिए बहुत ही हेलफुल होंगे तो वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखिएगा क्लास को अपने दोस्तों तक सेयर करिएगा तो चलिए सुरू करते हैं परस्ट कोशन है करमाली जंजात किस नदी को पवित्र नदी मानते हैं राइट एंसर रोजेगा ओप्शन बी दामोदर नदी को नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर टू भूमिज विद्रोह का नायक गंगा नरायट सिंग किसका पुत्र था इंपोर्टन कोशन है राइट एंसर रोजेगा ओप्शन बी लचमण सिंग का Q3 है दच्छिन पस्टिम सीमान्त एजेंसी के प्रथम एजेंट कौन थे राइट एंसरो जाएगा ओप्शन A Captain Wilkinson दोस्तो जिस Q4 का जवाब आप लोगों को आता हो कमेंट करके आपना जवाब चरू दिजिएगा Q4 परम वीर चक्र से समानित अलबर्ट एकका किस ब्रिगेट से समन्धित है राइट एंसरो जाएगा ओप्शन A ब्रिगेट ऑफ दा गार्ड से समन्धित है Q5 है मौंट एवरेस्ट पर चड़ने वाली छार कंड की पहली महिला का नाम क्या है इंपोर्टन कोईशन है जार कंड की पहली महिला कौन है जिन्होंने एवरेस्ट में चड़ाई की थी तो राइट एंसर हो जाएगा ओप्शन C हेम लता अगर वाल Q6 है जार कंड की प्रत्थम महिला काइबिनेट मंतरी का नाम क्या है इंपोर्टन कोईशन है राइट एंसर हो जाएगा ओप्शन C जोबा मांजी तो फ्रेंट चाद रखेगा पहली महिला काइबिनेट मंतरी काउन है तो जोबा मांजी Q7 है जार कंड के प्रत्थम मुख्य नायधिस का नाम क्या था राइट एंसर हो जाएगा ओप्शन B विनोत कुमार गुपता नेक्स्ट कोईशन है Q8 जार कंड के प्रत्थम पुलिस महानिदेशक का नाम क्या था इंपोर्टन कोईशन है राइट एंसर हो जाएगा ओप्शन B सीवा जी महान कहरे Q9 है जार कंड के प्रत्थम मुख्य सचिव का नाम क्या था यह भी Q9 इंपोर्टन है राइट एंसर हो जाएगा ओप्शन A विजय संकर दूबे Q9 है जार कंड का प्रत्थम विजली घर किस आस्तान पर इस्थापित हुआ है Q11 है जार कंड में अवरग की खान कहां पाई जाती है Q12 है जार कंड की जिली में इस्सिद है Q13 है जार कंड का पहला मुख्य मुख्यम स्थापित है मंत्री कौन था इंपोर्टन कोईशन है राइट एंसरो जगा ऑप्शन सी बाबुलाल मरांडी कोईशन नमबर 14 है किस वर्स बिहार प्रांत को बंगाल से अलग किया गया था राइट एंसरो जगा ऑप्शन सी 1912 में कोईशन नमबर 15 है जार खंड में किस क्रम की चटानों का अभाव है राइट एंसरो जगा ऑप्शन ए कटप्पा क्रम की दोस्तों वीडियो को लाश तक देखेगा और चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरू दबाली जिएगा जिससे कि मेरे सारी वीडियो को नौटिफिकेशन आप लोगों तक चरू कि अगला कौशन है क्वेशन सिक्ष्टीन जार कंड में पहली जन्गढणा किस वर्स हुई थी राइट एंसरो जगा ऑप्शन सी 1872 क्वेशन न способ करके जाता है राइट एंसरो जगा ऑप्शन वी थोरियं परमाद ख करम फन कि पाया जाता है फिक ए气रस नेचीन है मुंडा विद्रोह की सुरुवात कब हुई थी राइट एंसरो जोगा ओप्शन ए 1793 में मुंडा विद्रोह सुरु हुआ था क्वेशन नमबर 19 है जारखंड राज की सबसे प्रदूसित नदी कौन सी है इंपोर्टन क्वेशन है राइट एंसरो जोगा ओप्शन डी दामोदर नदी क्वेशन नमबर 20 है जारखंड में कितने प्रदूसित खनिज भंडार संचित है Q21 है जार खंड का सबसे उंचा जल प्रपात कौन सा है Q22 है जार खंड की अवद्योगिक राजधानी कौन सी है Q23 है जार खंड की अवद्योगिक राजधानी है Q23 है जार खंड राजध में जूमर गीत किस अवसर पर गाया जाता है Q24 है जार खंड में धाल विद्रोह कब शुरू हुआ था Q25 है जार खंड राजध में निजी वनों को कब नियंत्र में लाया गया था Q25 में दोस्तो जिस क्वेशन का जवाब आप लोगों को आता हो कमेंट में अपना जवाब ज़ड दीजीगा Q27 है जार खंड में दूसरी सबसे बड़ी जनजात काउंसी है तो राइट एंसर हो जाएगा ऑप्शन B उराओ Q27 है जार खंड के किस जिले में सबसे कम जनसंख्या है Q28 है राज के किस जिले में सरवाधिक जनसंख्या है Q29 है जार खंड का राज की पसू कौन सा है Q30 है जार खंड में कितने जिले जनसंख्या है Q31 है जार खंड धाम किस जिले में है Q32 है जार खंड का कितना प्रस्षत भाक्रसी कार्योत योग्या है Q31 है जार खंड का कितना प्रस्षत भाक्रसी कार्योत योग्या है Question number 33 है राज में कुवें से सिचाई की जाने वाला छेतर कौन सा है Right answer हो जाएगा Option D गुमला Question number 34 है जारखंड राज में साइन्स सिटी की स्थापना कहां की जा रही है Right answer हो जाएगा Option D राची सहर में Next question है Question number 35 जारखंड में किस नदी पर तिलाईया जल विद्यूत परियोजना इस्थापित है Right answer हो जाएगा Option B बराकर नदी में Question number 36 है जारखंड का इस्थापना दिवस कम मनाया जाता है Important question है Right answer हो जाएगा Option B 15 नवंबर को Question number 37 है जारखंड राच के प्रत्थम मुख्यमंतरी का नाम क्या है इस question का जवाब आप लोग comment में जरूर बताईयेगा Question number 38 है जारखंड में अनसूची जातियों का प्रस्थाथ कितना है Right answer हो जाएगा Option C 12 दसमलो एक प्रस्थाथ Question number 39 है जारखंड का सिमला किसे कहा जाता है Right answer हो जाएगा Option A राची सहर को Question number 40 है जारखंड में प्रस्था किस वर्स लागू हुआ था Right answer हो जाएगा Option A 1861 वीडियो अच्छे लिएगा एक लाइक आप चैनल को सब्सक्राइब जोरू करिएगा जाद मिलते हैं किसी अगली वीडियो में किसी नाय टॉपिक साथ तब तक के लिए जाहिन वंद्य मात्रम